पदमावत को रिलीज हुए काफी समय हो चुका है इस मूवी में खिलजी के किरदार यानि की रनवीर सिंग को काफी पंसद किया जा रहा है इस मूवी ने अब तक 249.50 करोड की कमाई कर ली है मूवी में खिलजी उर्फ रनवीर सिंग, रानी पदमिनी उर्फ दीपिका पदकोन, राजा रावलरतन सिंग उर्फ शाहिद कपूर, जिमसरब उर्फ मलेक काफूर को काफी पसंद किया गया है अब अभी हाल ही में जिमसरब ने इस मूवी को लेकर कुछ ऐसे खुलासे किये जिसे सुनने के बाद सभी इस मूवी को ज्यादा पसंद करने लगे है जी दरसल में अभी हाल ही में एक इंटर्व्यू के दोरान जिन ने कहा कि उनके लिए मालिक काफूर का किरदार काफी शांदार रहा है खिल जी का दास बनना भी उन्हें बहुत अच्छा लगा काफूर सुल्तान सल्तनत का एक खास सलाहकार रहा है जो भूमिका मेरे लिए बहुत अच्छी रही है जिन ने मुविक के खास पल के बारे में बताया कि उनके लिए सबसे खास पल कई सारे रहें ऐसे में एक पल का जिक्र करते हुए जिम ने कहा कि मुझे तब बहुत खुशी हुई जब मेरे अभिने की रनवीर ने काफी तारीफ की रनवीर के साथ काम करना उन्हें बहुत अच्छा लगा यह उनके लिए एक बहुत ही शांदार एक सपीरियंस रहा फिल्म के एक सीन ने जिम का दिल जीत लिया जो उस वक्त का था जब रनवीर ने बजीर के मारे जाने पर यह किया जी इस वक्त जिम को बहुत अच्छा अनुभव हुआ उन्हें लगा कि रनवीर से ज्यादा बेहतर तरह से कोई यह सीन नहीं कर सकता